मत्रा के चौकी किष्णा नगर के भूतेश्वर नाले में एक व्यक्ति का शब पड़ा मिलने से इलाके में संसनी फैल गई पुलिश ने सब को कबजे में लेकर पुश्माटम के लिए भेज दिया और अग्यात व्यक्ति की तलास में जुट गई आपको बता दें के मत्रा के चौकी किष्णा नगर के भूतेश्वर पर सुबै के वक्त लोगों का हुजूम लग गया वहां रहागीरों ने देखा कि नाले में किसी अग्यात व्यक्ति का शब पड़ा हुआ है देखते ही देखते ये खबर आजपास के छेतर में आज़ की तरह फैल गई और काफी संख्या में लोगों की मौके पर भीर जमा हो गई इस्थानीय पुलिस को सूचना दे गई मौके पर पहुँंची इलाका पुलिस ने देखा कि नाले में एक व्यक्ति का शब पड़ा हुआ है जिसे बाहर निकल वाया गया जांच में पाया गया कि व्यक्ति की रात्री में नाली में गिर जाने से मृत्य हो गई है वहीं मृत्व्यक्ति के बारे में पता नहीं चल सका कि ये कहां का रहने वाला था पुलिस सबूतों के आधार पर मृत्व्यक्ति की जांच में जुट गई और शब को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भिज दिया वहीं स्थानिय लोगों और पुलिस के अनुमान के मताबिक बताया जा रहा है ये व्यक्ति ने अधिक शराप पी रखी थी जिसके चलती वो नाले में गिर गया जिसकी वज़े से उसकी मौत हो गई भूतेसवर नाले में पड़े मिले अग्याशब के वारे में फिलहाल पुलिस जांस कर रही है जिसको लेकर तमाम तरह की चर्चाएं भी हो रही है पहले भी इस नाले में रात्री में कैई लोग गिर कर अपनी जान गवा चुके हैं लेकिन नगर निगम द्वारा आसपास के खुले नालों को अभी तक धका नहीं गया है कुछ लोगों का कहना है कि नगर निगम की लापरवाही के चलते व्यक्ती की मौत हो गई अगर नाला धका होता तो इस व्यक्ती की जान बस सकती थी इसको लेकर लोगों ने नगर निगम के प्रती अपना आत्रोस जताया